अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले उसे सब्सक्राइब कर लिजे और उसके बाजू में जो बैल आइकन उसे प्रेस कर लिजे ताकि जो हमारे लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक असानी से पहुश सके हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेस्ट इंडिया मैं हूँ इशा आज का हमारा वीडियो है कुकिंग पे और आज राम बनाएंगे एक और वन की रेसिपी जिसका नाम है आलू का हल्वा फ्रेंड्स यह बहुत ही जल्दी बन जाता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है कि आलु का लिए हैं पांच आलु लिए जिसको हमने उबाल दिया है 12 चार टेबल स्पूझ हमने देशी घी का यूज किया है 100 ग्राम पीसीवी जूज्वी चिनी के ज्शान तिन टे अब्स पूं मलाई यूज किए आप चाहें तो खोयका भी यूज़か सकतें इससे हम इलाइची पॉड़र लेंगे, थोड़े से काजू, थोड़े से पिस्ता और थोड़े से बदाम, ये ड्रैफूट अब अपने हिसाब से ले सकते हैं, सबसे पहले हम आलू को ग्रेट कर लेते हैं, ये हमने आलू को ग्रेट कर लिया है, अब हम आलू का हलवा बनाना चालू करते हैं हमने गेस ओन कर लिए है पैन में हम देशी घी एड़ करेंगे फोटे वस्पून और घी को भी अच्छे से मेल्ट होने देंगे हमारा घी मेल्ट हो चुका है अब हम इसमें उबलेवे आलू डालेंगे जिसको हमने ग्रेट कर लिया था जूएंली को कि अच्छे से बूण लेंगे इसलों इसको चुछितना घीता बनेगे हम रेता है जिभिसें अच्छी हमारा हल्वा बनेगा जब आप अलू का हलुए तो आप ένα हुझक theory की नॉनस्टिक पैन का ही यूज करें और और सब्साइगшर बहुत धींसे भेलिन विरन फ बून लेंगे पास से साथ मिनिट तक और गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे हमें यहां आलू को भूंते-भूंते पास से साथ मिनिट हो चुके हैं अभी हम इसे पांच मिनिट और भूनेंगे ताकि जो हमारे आलू का कलर है वो गोल्डेन कलर आजाए और यह अच्छे से बून जाए और गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे आप चाहें तो खोय का भी यूज़ का सकते हैं आलू के हलवे में इससे और भी टेस्टी बनता है या मिल्क पॉर्डर का भी यूज़ का सकते हैं हमने यहां पे मलाई का यूज़ करेंगे हमको यहां भूनते भूनते 15 मिट हो चुके हैं आप देख सकते हैं कि आलू का कलर भी हलका हलका चेंज हो चुका है और आलू ने घी छोड़ना भी चालू कर दिया है अब हम इसमें केसर डालेंगे यह ऑप्शनल है हम कलर के लिए यूज़ कर दें हमने केसर को दूद में ड करेंगे और दो मिट तक इसे भी बुनेंगे ताकि यह भी आलू के साथ अच्छे से बुन जाए और मिक्स हो जाए अब दो मिट हो चुके हैं हमारी मलाई भी अच्छे से बून चुकी है अब हम इसमें चीनी एट करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिट तक भून लेंगे ताकि ये भी आलो के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और जो इसका पानी है वो भी अच्छे से सूप जाए यह हमारा चीनी का पानी भी अच्छे से सूप चुका है अब इसमें डालेंगे ड्राइफूट्स यह अपनी चौइस के डाल सकते हैं और इलाइची पॉर्डर डालेंगे और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप कम घी खाना पसंद करते हैं तो जब भी आलो का हल्वा बुन जाए ताब उसमें से गी को अलग कर सकते हैं इन सब चीजो कच्छे से मिक्स कर लेंगे यह हमारा वर्थ के लिए आलो का हल्वा बन के रेडी हो चुका है बहुत ही अच्छा बनता है आप भी इसे जवू ट्राय करें फ्रेंट्स यह बहुत ही टेस्टी और यमी बनता है अब हम कैस की फ्लेम आफ कर देंगे और इसे सर आप भी उपास में से जवू ट्राय करें अगर आपको यह हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने ना भूए थैंक यू